Hello students, welcome to Little Zoologist. पिछले lecture में मैंने आपको रासायनिक सूत्र और आयनिक सूत्र बनाना सिखा दिया था। I hope आपको सब समझ आया होगा। अब आप रासायनिक सूत्र और आयनिक सूत्र आराम से बना पा रहे होंगे। जो भी प्रॉब्लम है तुम पूछ सकते हो, चाहे टेलीग्राम पे पूछ लो, इंस्टाग्राम पे पूछ लो, मेल कर दो या फिर कमेंट कर दो। सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, लेकिन पूछना ज़रूर है। एंड वीडियो को लाइक शेयर कर दो, ये सबसे पहले करना होता है, तो ये काम कर दिया करो। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दिया है। अब देखो कि सबसे पहला टॉपिक तुम्हें पढ़ना क्या है, मोलर द्रव्यमान क्या होता है। मोलर द्रव्यमान समझने से पहले आपको ये समझना होगा कि एक मोल क्या होता है, एक मोल क्या होता है, उसका मतलब क्या है। तो देखो, वो वाला मोल की बात नहीं कर रहा, अनमोल तुम बोलो ना, उस मोल की बात नहीं हो रही, वो किसी और का रेफरेंस है। यहाँ पे हम केमिस्ट्री में पढ़ रहे हैं, तो केमिस्ट्री में मोल का मतलब क्या होता है, एक मोल क्या होता है, एक मोल में six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री कण होते हैं। कितने होते हैं? Six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री कण होते हैं। वो कण कुछ भी हो सकते हैं, परमाणु, अणु या आयन, जिसके बारे में आप बात कर रहे हो, ठीक है। कण का समूह होता है। अच्छा, आपको अभी भी समझ नहीं आया होगा। आप मुझे ये बताओ, एक डजन में, एक दर्जन में कितने केले होते हैं? एक दर्जन में कितने केले होते हैं? आप बोलोगे सर बारह केले होते हैं। मैं बोलूं कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? आप बोलोगे सौ सेंटीमीटर होता है ना ऐसा। वैसे ही जो मोल है, एक मोल में कितने, एक मोल जो नाम लगा दिया जाएगा वो उतने ही उसमें कण होंगे। जैसे कि 6.022 कण लगा दिए ना, तो अब कण की जगह क्या हो सकता है, परमाणु, अणु, आयन। मान लो अगर मैं आपसे बोलूं एक मोल परमाणु में कितने परमाणु होंगे, तो आपको क्या बोलना है, six point zero two two into ten raised power twenty three परमाणु। वहीं अगर मैं बोलूं एक मोल अणु, एक मोल अणु में, एक अणु नहीं मोल है ये, मोल यहाँ ये रहा, एक मोल अणु में कितने अणु होंगे, तो आप लिखोगे six point zero two two into ten raise to power twenty three कितना अणु। समझ आया कि नहीं आया? बस इतना सिंपल सा था, ये होता है मोल, ठीक है। अब आप समझो मोलर द्रव्यमान क्या होता है। मोलर द्रव्यमान किसी भी पदार्थ के एक मोल कणों के द्रव्यमान का जोड़ होता है। तो यानी कि मोलर द्रव्यमान क्या होगा, six point zero two two into ten square twenty three कणों का द्रव्यमान होगा। समझ आया कि नहीं आया? आ गया? अरे वाह। जैसे हाइड्रोजन का एक परमाणु का द्रव्यमान है वन यू, जबकि इसका एक मोलर द्रव्यमान क्या होगा, एक ग्राम पर मोल होगा, ठीक है, एक मोल में इतने ग्राम है, ठीक है। नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान क्या है, चौदह यू है, जबकि इसका मोलर द्रव्यमान क्या है, चौदह ग्राम पर यू. बस ऐसे ही लिखना होता है, ठीक है। एस एट का मोलर द्रव्यमान कैसे निकालना है? अरे देखो एस एट, आठ का मतलब क्या है, आठ सल्फर है। मैं एक सिंगल की बात करता हूँ, मुझे आठ निकालना है, आठ से गुणा कर दूंगा मैं।
एक का है बत्तीस सौ आठ का निकालना है तो आठ से गुणा कर दूंगा तो आएगा दो सौ छप्पन ग्राम पर मोल। वहीं एच सी एल का मोलर द्रव्यमान निकालना है तो मैं पहले हाइड्रोजन एंड क्लोरीन का जोड़ दूंगा, मोलर द्रव्यमान आ जाएगा। हाइड्रोजन का एक है, क्लोरीन का पैंतीस है, तो टोटल आएगा छत्तीस पॉइंट पाँच ग्राम पर मोल। इतना सिंपल सा है मोलर द्रव्यमान, बस हो गया खत्म। बहुत सारे बच्चों को परेशानी हो जाती है कि सर हमें समझ नहीं आया। मुझे पता है आपको अब समझ आ गया होगा। जैसे कि ये क्वेश्चन है, उदाहरण इसको समझो। एक मोल ऑक्सीजन में कितने होंगे, six point zero two two into ten twenty three परमाणु होंगे, ठीक है, है ना, ये होंगे। तो अगर आपसे बोल लिया जाए कि मुझे ये बताओ कि आ, दो ग्राम में कितने मोल आएंगे, है ना, दो ग्राम में कितने मोल आएंगे, इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यह इंपॉर्टेंट सूत्र देख लो, ये लिखा हुआ है पहले, एक मोल परमाणुओं का द्रव्यमान उनके ग्राम में तौलित परमाणु द्रव्यमान के बराबर होगा। ये इंपॉर्टेंट नोट है, जोड़ लो। एक मोल परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा, जितना उनको ग्राम में तोलने पर आएगा वो उतना होगा, ठीक है, ये होगा ग्राम में तौलित करने पर जो आएगा। अब इंपॉर्टेंट सूत्र क्या है, मोल की संख्या निकाल लिया, मान लो मोल की संख्या छोटे एन से दिखाई जाती है, तो कुछ नहीं होगा, जो द्रव्यमान आपको दिया गया है मोलर द्रव्यमान, अब आप निकाल ही सकते हो मोलर द्रव्यमान कैसे निकलता है। वहीं मोल की संख्या निकालने का एक और तरीका है, मान लो मोलर द्रव्यमान नहीं दिया लेकिन आपको मोल की संख्या दे दी, तो मोल की संख्या ऊपर है बटे में क्या है, ये दे दिया six point zero two two into ten twenty three, ये तो होता ही है, इससे भाग कर दिया आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो इन दोनों फॉर्मूले से हमारा एक नया फॉर्मूला आता है जो कि ये है। ये क्या है, मास निकालना है, आपको कितना मास दिया हुआ है, कितना मास लगेगा वो निकालना है, तो उसका फॉर्मूला है। यहाँ पे एन नॉट बता रहा है, इसको एन नॉट को बोलते हैं अवोगाद्रो नंबर, अवोगाद्रो नंबर, अवोगाद्रो नंबर। बहुत बड़ा नाम था इनका, मतलब अरे सच में बड़ा नाम वैसा वाला नहीं, लिखने में बहुत बड़ा नाम था, हम तो शॉर्ट में पढ़ रहे हैं, बस एक वो पढ़ रहे हैं लेटर, ठीक है, ये पढ़ रहे हैं, एक लेटर नहीं एक वो नाम पढ़ रहे हैं बस, बाकी तो बहुत ज़्यादा बड़ा था इनका, वो छोड़ देना। तो अवोगाद्रो बोलते हैं, अवोगाद्रो नंबर बोलते हैं इसको, ठीक है। इसको एल से भी लिखा जाता है, एल। एम क्या है यहाँ पे, एम है हमारा, एम है मोलर द्रव्यमान, वहीं एन क्या है, दिए गए मोलों की संख्या, ठीक है, ये समझ आ गया होगा। आपसे अगर बोला जाए किसी भी यौगिक में मौजूद परमाणु का परमाणु का प्रतिशत निकालना है, तो आप कैसे निकालोगे, तत्व का द्रव्यमान लिखना है, बटे में यौगिक का द्रव्यमान गुणा में सौ कर देना है। सौ तो सौ से तो गुणा करना ही पड़ेगा अगर आप प्रतिशत निकाल रहे हो। जैसे कि इस एग्जाम्पल में समझाया गया, दो पॉइंट दो ग्राम लोहे के हिस्से में उपस्थित लोहे के परमाणु की संख्या ज्ञात करनी है। लोहे का परमाणुक द्रव्यमान दिया हुआ है, अब ये ग्राम में होगा, ग्राम पर मोल में होगा, ध्यान रखना। तो एक मोल लोहे में कितने होंगे, छप्पन, है ना, तो छप्पन से मैं गुणा कर सकता हूँ भाई, एक मोल लोहे में छप्पन ग्राम के इतने वो होंगे, ठीक है। तो एक मोल लोहे में इतने परमाणु होंगे, ये बात समझ आ गई होगी। Six point zero two two into ten twenty three लोहे के परमाणु होंगे। तो छप्पन ग्राम लोहे में इतने होंगे, हैं। तो मुझे बताओ, मुझे बताओ टू पॉइंट एट ग्राम में कितने होंगे? टू पॉइंट एट ग्राम में कुछ नहीं, दोनों तरफ टू पॉइंट एट ग्राम से मल्टीप्लाई कर दो, जिसको हमें नहीं चाहिए उसे नीचे ले आओ, वही बात पड़ गई। टू पॉइंट एट ग्राम से यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, टू पॉइंट एट ग्राम से यहाँ कर दिया, ये देख सकते हो यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, बस छप्पन पहले यहाँ मल्टीप्लाई में था, दूसरी साइड जाएगा डिवाइड में। सिंपल सा सॉल्व करने पर कितना आ रहा है, three point zero zero one into ten power twenty three लोहे के परमाणु। ये ऊपर आएगा छोटे में, ऐसे में, ये गलत प्रिंट हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न प्रश्न देख लो, किसी पदार्थ के एक अणु का द्रव्यमान इतना दे दिया, कितना, एक अणु का द्रव्यमान, तो एक अणु में कितने अणु होंगे, तो सिक्स पॉइंट एक मोल अणु में कितने अणु होंगे, six point zero two two ten twenty three अणु होंगे, है ना। तो निकाल लो बस, एक पदार्थ के अणु का द्रव्यमान इतना है, ठीक है, ये दिया हुआ है, तो इतने अणु का द्रव्यमान कितना होगा, गुणा कर दो, ठीक है, आ गया हमारा आंसर, तेईस से तेईस हो गया, हो गया हमारा आंसर, ठीक है, ऐसा हो गया। नेक्स्ट है पॉइंट फाइव मोल एन टू की गैस का द्रव्यमान ज्ञात करना है, तो आपको मोल दे दिया यहाँ पे, आपको गैस का द्रव्यमान ज्ञात करना है, तो कैसे निकालोगे, एक मोल एन टू गैस का द्रव्यमान ग्राम में एन टू का मोलर द्रव्यमान के बराबर होगा, यानी कि एक मोल एन टू गैस का द्रव्यमान कितना होगा, अट्ठाईस ग्राम के बराबर। तो पॉइंट फाइव मोल का कितना होगा, गुणा कर दो पॉइंट फाइव से या आधा कर दो, आ जाएगा तुम्हारा चौदह ग्राम एन टू आ गया। अणुओं की इनकी संख्या ज्ञात करें, अणुओं की संख्या ज्ञात करनी है, कैसे करोगे, यहाँ पे भी प्रिंटिंग मिस्टेक हो रही है, ऑक्सीजन की बात हो रही थी लेकिन उन्होंने ढंग से लिखा नहीं है, क्या करें। ग्राम में प्रयुक्त O2 के मोलर द्रव्यमान six point zero two two into अणु होंगे इतने, ठीक है, तो बत्तीस ग्राम में इतने से गुणा कर दो आप, ठीक है, बत्तीस ग्राम में six point zero two two into ten power twenty three अणु होंगे, तो आठ ग्राम में क्या करना है, दोनों तरफ आठ से गुणा कर दो एंड बत्तीस का काम नहीं तो नीचे ले जाओगे, तो ऐसी कुछ आ जाएगा, सिंपल सा है। इसके बाद क्वेश्चन है लघु उत्तरीय क्वेश्चन, ये आपको खुद करने हैं। इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। आशा है आपको सब कुछ समझ आया होगा एंड आप वीडियो को लाइक शेयर कर रहे होंगे, नहीं कर रहे हो तो कर दो, इससे मुझे हेल्प मिलती है, ठीक है। मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए नोट्स बनाते रहो, धन्यवाद।